नमस्कार दोस्तों, राजस्थान मौसम बुलेटिन के इस चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, चक्रवाती तूफान निसर्ग का असर पिछले पाँच दिनों से पूरे प्रदेश में देखने को मिल रहा है। राजस्थान में कहीं बारिश तो कहीं आंधी तूफान देखने को मिल रही हैं, जिससे तापमान में भी भारी गिरावट दर्ज हो रही है। इसी बीच मौसम विभाग ने अगले दो दिन के लिए प्रदेश के 16 जिलों के लिए अलर्ट जारी कर दिया है, जहां मौसम विभाग ने आंधी के साथ साथ बारिश की भी चेतावनी जारी कर दी है। इस बीच शुक्रवार के शेखावाटी के मौसम की बात करें तो मौसम दोपहर तक साफ रहा, लेकिन बाद में आंशिक बादलों के कारण बारिश और अंधड़ के आसार बने रहे, जिसमें नम हवाएं चलने से मौसम खुशनुमा रहा। फतेहपुर कृषि अनुसंधान केंद्र पर अधिकतम तापमान 36 डिग्री 45 36.45 डिग्री और न्यूनतम तापमान 22.5 डिग्री दर्ज किया गया है। मौसम विभाग के अनुसार आगामी 48 घंटे के दौरान प्रदेश के मौसम में व्यापक बदलाव आएगा। इस दौरान कई जगह अंधड़, बवंडर और मध्यम दर्ज की बारिशें हो सकती हैं। इसके लिए विभाग ने चेतावनी भी जारी कर दी है, जिसके अनुसार सीकर, चूरू, झुंझुनू, नागौर, पाली, दौसा, अलवर, बूंदी, बारां, कोटा, झालावाड़, सवाईमाधोपुर, जोधपुर, जैसलमेर, बाड़मेर, सिरोही जिले सहित आसपास के क्षेत्रों में 30 से 40 किलोमीटर की रफ्तार से हवाएं चलेंगी। दोस्तों, अगर आप भी इन जिलों से संबंधित हो तो कमेंट करके ज़रूर बताएँ, क्योंकि इनसे संबंधित आगे भी हम आपको न्यूज़ देते रहेंगे। इस दौरान कई स्थानों पर बिजली भी गिर सकती है। अधिकतम और न्यूनतम तापमान में भी गिरावट आ सकती है। एकाएक भी पूरे जो दिन का तापमान है वो एक साथ गिर सकता है। कई सालों के मुकाबले इस जो जून का महीना है वो ठंडा रहा है। मौसम में आए बदलाव इस बार जून पिछले कई सालों के मुकाबले ठंडा रहा है। अन्य वर्षों में जहां तापमान 45 डिग्री से भी ऊपर रहता था, वहीं इस बार यह तापमान सैंतीस से पैंतीस सैंतीस डिग्री ही चल रहा है। ऐसे में लोगों को गर्मी से भी राहत मिली है। वहीं बीच बीच में हो रही बरसात ने रात में कूलर तक की ज़रूरत को कम कर दिया है। दोस्तों, इससे पहले जो आईएमडी है यानी कि भारतीय मौसम विभाग है, उसने भी अब की बार अलर्ट जारी कर दिया है, क्योंकि अब की बार जो मानसून है वो पंद्रह दिन पहले ही आ गया है और मानसून अब की बार बहुत ही तेज़ दस्तक केरल में दी है। केरल के मालाबार जो तट है वहाँ पर मानसून आ गया है अरब सागर की खाड़ी से, तो ज़बरदस्त बारिश होने के पूरे आसार हैं और राजस्थान के सोलह ज़िले जो ये बताए हैं इनमें भारी बारिश आने की चेतावनी मौसम विभाग ने दे दी है। वैसे तो इस साल प्राकृतिक आपदाएं भी बहुत आ रही हैं, जैसे कि अब की बार अम्फान तूफान, निसर्ग तूफान, इसी प्रकार से हिंद महासागर में भी टाइटेनिक प्लेट खिसक गई है, जिससे बहुत ही नुकसान का आंकड़ा लगा लगाया जा रहा है।
दोस्तों, ये जो चैनल है जिस पर आप मौसम विभाग की जानकारियाँ देख रहे हैं, ये राजस्थान का ही है और मैं भी राजस्थान के अलवर ज़िले से हूँ। तो दोस्तों, आप भी अगर अलवर ज़िले से, आप भी अगर राजस्थान के कोई से भी ज़िले से हो तो दोस्तों इस चैनल को आप सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए, क्योंकि राजस्थान से संबंधित हर छोटी से छोटी अपडेट इस चैनल के माध्यम से आपको दी जाती है, चाहे वो मौसम विभाग की हो और पढ़ाई संबंधी हो, किसी भी प्रकार की हो, किसान भाइयों के हितों में हो, आपको पूरी जानकारी इस चैनल के माध्यम से समय समय पर दी जाती रहेगी। इसलिए आप चैनल को तुरंत ही सब्सक्राइब कर लीजिए तथा बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि आपको राजस्थान की हर खबर मिलती रहे, चाहे आप कहीं पर भी रहो। आगे भी जैसे ही राजस्थान का जो मौसम विभाग है वो अलर्ट जारी करेगा और बारिश मानसून से संबंधित जो भी खबर देगा आपको तुरंत ही हमारे चैनल पर सूचित किया जाएगा। अगर वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी नहीं भूलें।